हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे ग्यान फोर यू यूटूब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं कि SMPS क्या है और इसका कहां यूज होता है तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए वीडियो को सुरू करते हैं जैसे कि आपको पता है हर कोई आज की दुनिया में कम्प्यूटर का इस्तमाल करता है चाहे वो डेक्स्टॉप करे या फिर लेप्टॉप लेकिन उसके अंदर भी अलग अलग पार्ट्स रहते हैं तो उन पार्ट्स को बिजली चाहिए लेकिन ये बिजली हम अपने घर में इस्तिमाल करते हैं उससे बहुत ही कम होती है जैसे कि बात किया जाए टीबी, फ्रीज, आयरेन ये सब डायरेक्ट 220 वॉल्ट से 240 तक इस्तिमाल करते हैं लेकिन अगर एही वॉल्टेज हम कम्प्यूटर के पार्ट को डायरेक्ट दे देते हैं तो सब कुछ जल जाएगा इसलिए कम्प्यूटर में हम लोग SMPS यूज़ करते हैं SMPS का पूरा नाम स्विच मोड पावर सप्ला है और ये एक एलक्ट्रोनिक सरकिट है अगर आप डेक्स्टोप खरिद देंगे तो आपको एक स्क्वेर सेप का डबा मिलेगा तो ये वही SMPS है ये डिवाइस कम्प्यूटर के अलग-अलग हिस्सो को पावर देता है जैसे की रेम, मदरबोर्ड, फेन और फिर मदरबोर्ड से अलग-अलग हिस्सो तक बिजली पहुचाई जाती है SMPS की कनेक्टर की अगर बात किया जाए तो पहला है ATX कनेक्टर इसे 24 पिन फिमेल कनेक्टर भी कहा जाता है दूसरा जो है, वो है ATX 12 वोल्ट कनेक्टर इसके 4 पिन होते हैं और इसमें 12 वोल्ट पावर सप्लाई होता है तीसरा जो है, वो है AT कनेक्टर इसे P8 या P9 कनेक्टर भी कहा जाता है जवता जो है, वो है 4 पिन कनेक्टर इस कनेक्टर का यूज आप floppy disk drive या फिर hard disk या DVD writers को power supply देने के लिए यूज़ कर सकते हैं पाज़वा जो है वो है SATA output connectors इस connector का भी यूज़ आप DVD drive या फिर hard disk में power supply के लिए कर सकते हैं Computer SMPs की अगर बात किया जाए तो वो input 220V लेकर output में 12V, 5V और 3.3V output देती है तो आसा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी ये वीडियो आपको कैसी लगी लीज लाइक और कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं और इसी परकार के computer knowledge और job news के लिए हमारे ग्यान for you को subscribe करना बिल्कुल न भूले हैं